सिंक्रोनाइजेशन तो आज यही टॉपिक है हम लोगे स्टार्ट करते हैं दिखते हैं कहां ते कंप्लीट होता है क्योंकि पर्पस कंप्लीट करना नहीं है पर्पस है इस टॉपिक को समझना क्योंकि इसमें कोशन से ज्जादा लॉजिक है कि बहुत सारा कोशन क्रियेट हो सकता है कि लॉजिकली अगर समझ लिया जाया इसके इसके कंटेंट्स के फ्लो को अगर समझ लिया जाया क्या-क्या टेक्निक इंप्लिमेंट कर रहा है कैसे-कैसे करना है कोशन बन जाएगा नहीं समझोगे सोचोगे अच्छा एक और रास्ता होता है क्या किसी भी टॉपिक को समझने का पढ़ने का कोई भी सब्जेक्ट के लिए कि अच्छा theory उतना अच्छा नहीं है theory part अगर उतना अच्छा नहीं है तो क्या करेंगे question लेंगे बहु सारे question को practice करेंगे इससे क्या होगा theory part develop हो जाएगा और topic का knowledge हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं implement करना है यहाँ पर तोगि अगर चाहोगे question बना कर theory को समझ लें यह बहु ज़्यादा मुश्किल है theory को समझ कर question बना सकते हो वो असान है इसलिए क्या करेंगे हम लोग पहले हम लोग theoretical part को बहुत अच्छे से analyze करके परेंगे हर छोटे छोटे details को देखेंगे को कि इसमें है क्या इसमें code होगा क्या problem हो सकता है क्या नहीं हो सकता है क्या उस problem का solution हो सकता है हर चीज हम लोग देखेंगे तो पहली बात तो जानो synchronization पिछले class में एक रफ असके चेक बता रहे थे आभी जो बताएंगे अर्जेक्ली प्रफर्ली मतलब यह synchronization topic के श्टार्ट हो गया लास्ट क्लास में को overview हम ऐसे ही बताए थे कुछ समझों की synchronization है क्या थोड़ा सा समझ में आया होगा तो आज प्रफर्ली देखेंगे synchronization जैसे ही बोलें इसका मतलब समझ लेना जो यहाँ पर more than one process है more than one process exist कर रहा है क्यों? क्योंकि यह कही process है तो एक process में क्या है? एक process सिधा ही run कर जागा कोई problem नहीं है ज़्यादा एक से ज़्यादा होने में जब एक से ज़्यादा process system में run करेगा तब वो कुछ problem का chance बनता है कि साइद वो दोनों के execution flow में कुछ रास्ते में ही problem आ जाए कि execution complete ना हो पाए अगर complete हो गया तो कुछ जो required हम लोग को output चाहिए था required output नहीं आए एक क्या problem हो सकता है? कि यह ज़्यादा क्यों complete ही नहीं होगा बीच में ही रुक जाया अपस में एक और problem एमान लोग फर्स टाइप प्रोलम हुआ है एक और problem क्या सकता है? complete हो गया लेकिन जो output चाहिए था हम लोग को वो output नहीं मिला में लिए दो तरह का problem है क्यों कुछ code को run करवा रहे हैं तो हम लोग क्या सोच करन करवा हैं कुछ particular work उस code के help से करवाना चाहते हैं हम लोग एक purpose है न हम लोग का तो एक code को जब run करवाएंगे तो देखेंगे कि properly run भी करें completion भी हो उसका execution complete भी हो और जो output चाहिए हम लोग को वो output भी मिले तो अब क्या है एक से ज़्यादा process होगा तभी यह problem marriage होगा मतलब दो process मैंने हम चाहिए दो process के बीच में क्या-क्या relation हो सकता है सोचूँ दो process के बीच में क्या-क्या relation हो सकता है दो process के बीच में relation है होगा कि माल लो एक process जो है एक relation जो है दोनो process के बीच का वो क्या हो जो दोनों ही independent process हो independent दोनों ही independent हो process एक यह हो सकता है एक और क्या हो सकता है जो दोनों process प्रोसेस प्रोसेस इंडिपेंडेंटेंट है मतलब क्या पी यह और पी टू प्रोसेस है इसका different code है और इसका भी different code है दोनों ही totally different है कुछ भी नहीं common है इसका अपना code है यह अपना run करेगा इसका अपना code है अपना run करेगा कहा रन करता था running a state में कैसे ready to running short term cellular लेकर जाता था आप्रोसेस को run करवाता था यहां पर क्या independent है यह दोनों में कोई relation ही नहीं है दोनों separate है तो independent प्रोसेस क्या है पैलली run कर सकता है किसी भी sequence run कर सकता है मतलब कोई problem नहीं है तो इसको लिख देंगे ऐसे कि यह पर्लेली run कर सकता है दोनों ही प्रोसेस एक और है क्या corporate प्रोसेस मतलब कि इसमें क्या problem आएगा कि एक प्रोसेस है जो दूसरे प्रोसेस को कुछ problem create कर रहा है कुछ problem का मतलब क्या है कुछ change ला रहा है execution order जो दूनों का है मालो p1 के बाद p2 या p2 के बाद p1 या दूनों जब parallel में run कर रहा हो तो दूनों के बीच में दूनों के execution flow में कुछ न कुछ change ला रहा है कैसे चेंज़ ला रहा है दोनों की code में कुछ common होगा दोनों का code है न यहाँ पर क्या code है P1 का कुछ code है लिखा हुआ यहाँ P2 का भी कुछ code लिखा हुआ है यह क्या है code टोटली डिपरेंट क्या यह जो कोड है टोटली डिफरेंट है इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो क्या हुआ इंडिपेंडेंट है यह दुनों एक दूसे को एफेक्ट नहीं कर रहा है relationship में क्या है एक पीवन है प्रोसेस एक पीटू प्रोसेस है पीवन है जो या तो पीटू को एफेक्ट कर रहा है या पीटू है या तो पीवन है जो पीटू से एफेक्ट हो रहा है मतलब की ओ माइ गॉड इंक गिर रहा है, ज्यादा इंक इसमें भरा गया है, बतावो, इतना इंक भाईया भर दिये, चलो कोई नहीं, एक सिकेंड रुख जो इंक का कुछ प्रोलोंग सौल करना दो, कौन भाईया बह रहे हैं, इतना इंक, जो उबर फ्लो हो रहा है, चलो, हाथ में भी इंक लग सकता है, जो तो एक चीज़ समझ रहे हो ना तुम लोग, जो दोनों प्रोसेस है, उसके बीच में, अगर कुछ भी, पॉमन नहीं होगा, मतलब दोनों सेपरिटली रन कर सकता है, अपने अपने टाइम में, एक दुसरे को एफिक्ट नहीं करेगा, हूं, और अगर, दुनों के कोड में कुछ कॉमन होगा, दुनों के कोड में कुछ भी कॉमन होगा, तो पॉसिबिलिटी है क्या, जो एफेक्ट से, और या तो पीवन एफेक्ट करेगा, पीटू को, या फिर पीवन एफेक्टेड वाई पीटू, मतलब या तो पीवन पीटू को एफेक्ट कर रहा है, या एफेक्टेड वाई पीटू मतलब कुछ न कुछ एक दूसरे को डिश्टर्ब किया जा रहा है, कुछ चेंजिंग लाने का कोशिस किया जा रहा है, कहां पर होगा यह होगा कोपरेटी प्रोसेस में मतलब क्या है इसका कुछ कोड है इसका क्या है इसका भी कुछ कोड है तो एस दुनों के कोड में कुछ चीज है जो कॉमन है देखो रेड वला है जो कॉमन है कॉमन पर या कॉमन कोड जो भी है इसको क्या बोलते है इसको बोलते है क्रिटिकल सेक्षिन इसको क्या बोलते है इसको क्रिटिकल सेक्षिन जिस पार्ट में कॉमन कोड एक्जिस्ट कर रहा है दो प्रोसेस के बीच का कॉमन कोड जिस पार्ट में एक्जिस्ट कर रहा है उस पार्ट को क्रिटिकल सेक्षिन बोलते है झाएर किसलन ट्रक इसका मतलब क्रिटिकल सेक्षिन इस दैट पार्ट उप कोड़ वहर कॉमन में एप्जिस्ट जहां एक्जिस्ट कर रहा है कोओन विइबल तो जब-जब कुछ common code होगा तब एक chances है क्या कि या तो effect करेगा एक processor को या फिर दुसरे process से affected होगा तो जब affected होगा इसके output को सही output लाने के लिए क्या करना हम लोगों को यहां पर ही हम लोगों को synchronization करना है यहां पर क्या करना है synchronization to get right output क्यों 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 कि कुछ common है एक उसरे काउपट कर रहा है न यहां कुछ नहीं करना है यहां दोनों कही code different है कोड अपना इंडिविजल करदा दा रहा है के दुन इसका एक अपना output आ है इसका कुछ अपना output आया है और इसका भी करवाने के लिए इसका सही output के लिए क्या करना होगा synchronization करना होगा किसके लिए यह दोनों process के बीच में तो क्या होगा सही output हम लोग को मिल पाएगा तो अब इसके बाद क्या देखेंगे हम लोग इसके बाद देखेंगे कि synchronization से क्या-क्या problem आता है यही है ना synchronization करने से क्या-क्या problem होगा तो देखते हैं क्या-क्या type का problem synchronization नहीं रहने से आएगा क्यों कुछ करना पर दा क्यों आएगा प्रोडलम क्यों राइज होता है वो यहाँ पर बताए कि common कुछ code है वो code individually run नहीं कर पाता है कोई और effect कर देता है उसके running duration में जब रन कर रहा होता है code उस time किसी और process का code common होने के कारण वो किसी और से effect हो जाता है और सही output desired output user को नहीं देता है इसके लिए हम लोग क्या करेंगे हम लोग करेंगे synchronization जिससे की हम लोग का desired output मिल जाए तो अभी क्या देखेंगे अभी देखते हैं बहुत अच्छे से परहेंगे छोटा छोटा details basic से हर चीज को परहेंगे एक एक word एक sentence को समझ लेना कभी नहीं दिक्कत हो आसें कुनाईएसन में और इससे question भी आता है कोई भी exam रहे अच्छा exam है एक question इसे देगा क्यों इस समझने का चीज है तो logical चीज है तो exam क्या क्यों होता test करने के लिए होता है कितना परहा गया है test इससे होगा न logically कितना strong है सामने का person क्या कुछ सोच है क्या practically क्या था उठाउट है सब्जिक के वारे में कितना समझ पाता है कुछ नया सूच सकता है कि नहीं तो यहाँ पर क्या है सबसे पहला चीज हम लोग क्या देखेंगे सबसे पहला चीज देखेंगे क्या आ में वचीज के सकता है प्रोगम्स आइधर बाहरे में विपकर्णे से का लेखाना सकता है आइधर प्रोगध caucus उपकर्यम्स, यह 으र नाइफसी में बाहरे में उपकर्यल्स ही अरल्सकर्स अरया द मेंस्सक्षेंगे करेज्स, Synchronization मतलब क्या-क्या problem हो सकता है अगर Synchronization नहीं करते तो कितना type का problem हो सकता है पहले जानेंगे problem को तभी तो हम लोग solution सही solution के आगे तरफ बर्स पाएंगे जब तक problem नहीं पता होगा जब तक नहीं पता होगा कि क्या-क्या problem आ सकता है तब तक Synchronization करके कैसे solution निकाल सकते हैं तो problem पता होना चाहिए जो क्या-क्या problem राइज हो रहा है Synchronization नहीं रहने के कारण दूसरी चीज क्या जानेंगे दूसरी चीज जानेंगे जो स्टेपस तो वी फोलोब दूसरी चीज जानेंगे Synchronization मतलब कि Synchronization करने के लिए Synchronization करने के लिए क्या-क्या अस्टेप करना होगा तब क्या-क्या condition फोलो करना होगा जिससे कि Synchronization proper Synchronization हो तो यह भी पता होना चाहिए न कि अब कुछ problem का solution कर रहे हैं हम लोग कुछ मान लो solution हम लोग कर रहे हैं किसी problem का solution दे रहे हैं पता ही नहीं है कि solution में करना क्या-क्या है यहाँ देखो sequence में देख रहे हैं सब क्या सबसे पहला चीज़ देखे क्या problem है Synchronization नहीं रहने से क्या problem है सबसे पहले problem को देखे उसके बाद Synchronization करने के लिए यह दो process के बीच में implement करने के लिए क्या-क्या step follow करेंगे क्या-क्या conditions जरूरी है यहाँ conditions में लिख सकते हो ऐसे करके लिखो conditions required और लिख दो steps और conditions required to be followed for implementing or achieving और achieving synchronization मतलब synchronization achieve करने के लिए क्या-क्या steps क्या-क्या condition follow करेंगे जिससे proper synchronization दो process दो या दो से ज़्यादा process के बीच में होगा जिससे जो problem आ रहा था वो problem नहीं आए वो problem को remove कर दें तो यह सब steps हो गया उसके बाद क्या है उसके बाद है solutions मतलब की क्या-क्या solution है synchronization के लिए क्या-क्या step है क्या-क्या condition required है तो जान लिए अब solution क्या-क्या है वो सब a step करने के लिए वो सब a step कैसे करेंगे वो सब a step को वो सब condition को satisfy करने के लिए उस condition को fulfill करने के लिए जो sub condition required है synchronization को achieve करने के लिए तो एस sub condition को implement कैसे करेंगे एक process में implement करेंगे एस sub condition को एस sub condition को जब implement करेंगे उसी को solution बोलते हैं तो solution कितना तुरह का है क्या क्या solution है इसमें क्या होगा रॉंग एंड राइट रॉंग एंड राइट सोलूशन्स मतलब की कुछ सोलूशन जो आया है वो सही है और कुछ गलत भी है तो हम लोग क्या-क्या पता होना चाहिए हम लोग को दोनों ही पता होना चाहिए कि कौन सा सही है सोलूशन और कौन सा गलत है तब देखेंगे ना कि जो गलत है तो क्यों गलत हुआ था मतलब गलत होने का मतलब क्या होगा indirect meaning बोल रहे हैं कि कोई solution सही नहीं है इसका मतलब कि जो जो condition required था जो जो condition synchronization को एशीव करने के लिए required था और required condition अगर किसी solution से नहीं मिल पाया सब के सब required condition नहीं मिल पाया इसका मतलब कि ओ solution है जो wrong solution है और जब किसी solution से जो condition required है ओ required condition मिल गया अगर तो ओ solution क्या है right solution है क्यों? तो कि जो condition चहीए था ओ फुल्फिल कर ही दिया जा रहा है मतलब कि synchronization हो गया synchronization हो गया मतलब कि जही solution है नहीं right solution है फिर तो mainly ये तीन तरह के चीज को हम लोग परहेंगे तो क्या-क्या problem आ सकता है क्या-क्या problem आ सकता है synchronization नहीं रहने से सबसे पहले फर्ष्ट वाले पार्ट को देखते हैं आप ऐसा ऐसा नहीं सोचो क्या होगा तो कोई प्रोब्लम नहीं है हम लोग का जैसे ही ये प्रोब्लम को कैसे देखेंगे प्रोब्लम को कैसे देखेंगे जब प्रोब्लम का बात करते हैं तो सिंक्रोनाजेशन कहां पर जवरी था जब एक से ज़्यादा प्रोसेस था तब सिंक्रोनाजेशन जवरी था ना तो जब एक से ज़्यादा प्रोसेस के लिए सिंक्रोनाजेशन जवरी था उसमें कुछ कोड था कुछ कोड में कुछ कॉमन डेटा था common variable था, उस common variable के चलते ही न, synchronization करना पर रहा है, ओकि अगर common नहीं था, तो क्या था, independent process था, तो independent process के तो कोई दिकत नहीं आया था, जो cooperative process था, जो dependent था, जो की effect कर रहा था किसी और को, या किसी और से affected by हो रहा था, problem वहां ही आ रहा था, मतलब क्या है, मिलता जुलता process दोनों कुछ ऐसा काम कर रहा था, कि ओडोनों कहीं न कहीं collide कर रहा है, किसी जगह पर मिल रहा है, कि एक ऐसा काम है, मालो एक बहु सारा एक काम कर रहा है, उस अगर sub atomic part में, उसके काम को divide कर दिया जाए, उसमें एक sub atomic part minimum, दूसरे वाले के एक sub atomic part से common मिल जा रहा था, और इसके चलते ही problem create हो रहा है तो इसको कैसे देखेंगे इसको हम लोग coding लिख कर देखेंगे पूरे code कर लिखेंगे तो क्या code को याद करना होगा नहीं, code को नहीं याद करना होता है इसको भी मिटाते हैं चलो हम लोग को अस्पेस चाहिए पुरा board का code को याद नहीं करना है इस code को याद नहीं करना समझना है कि code में कैसे कैसे flow चलेगा ताकि इसके जैसा बात में कभी कोई code दे दिया जाए और पूछा जाए कि इसमें क्या problem है तो उस code को हम लोग run करवा सकते हैं उस time पहले से code run करवाया हुआ रहा है तभी न करवाएंगे इसलिए इसमें कोई ऐसा नहीं है अगर टू प्लस टू पॉर भी नहीं करेंगे पहले क्या कर रहा है तो से रियू लिंग में क्या किये थे तो त्री फोर फाइब कुछ नंबर आ रहा था यहां पर नंबर भी नहीं आना है यहां पर बसके वर लॉजिकल करनेक्शन होगा कि कैसे कैसे उस code के code को जब run करवा रहा है तो उसका flow कैसे कैसे चल रहा है तो कुछ तरह का है पहले code लिखते है ग्रूप एंसे लिखते है code तो code हमको भी नहीं याद है code याद करना भी नहीं है code जिसे नहीं याद करना शुरू कर दिये समझ लोकिस synchronization नहीं समझ में आया और नहीं बनेगा हाँ बार बार परहते परहते हमको याद हो जाए वो अलग चीज है या किसी faculty को याद है बहुँ times परहाने के बाद वो अलग चीज है लेकिन कुछ code को याद कर ले रहा है वो गलत है याद करना नहीं है याद हो जाना किसी को बताते बार बार याद हो सकता है